Hello friends, welcome back to our channel myself Archana, my simple parlour blog channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ भी हेयर कट कैसे करते हैं। बहुत ही आसान और इजी तरीके से दिखाऊंगी, तो पूरा वीडियो स्किप ना करके आप देखिए। तो आप मेरे क्लाइंट के हेयर देख ही सकते हैं, अच्छे खासे लॉन्ग है और बहुत ही मतलब सुंदर हेयर है और इनका बाल जो है नेचुरली स्ट्रेट है और बस कलर किया हुआ है। तो अभी काम के बाद पे आते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें टू पार्ट में बालों को डिवाइड करना होगा और सबसे पहले आपको अच्छे से बालों को टेंगल फ्री करना होगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद हमें ये देखिए कैसे मैं डिवाइड कर रही हूँ। बालों को अच्छे से टू पार्ट में डिवाइड करना होगा और अच्छे से टेंगल फ्री भी कर लेना होगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद हमें एक साइड से बालों को काटना पड़ेगा। तो देखिए मैं इस साइड से हेयर को काटूंगी, तो उसको भी मैं अच्छे से टेंगल फ्री कर रही हूँ। और मेरे क्लाइंट को ज़्यादा शॉर्ट भी नहीं चाहिए, उतना लॉन्ग भी नहीं चाहिए, मीडियम लेंथ में उनको we cut चाहिए। तो मैं अपने क्लाइंट को पूछ लिया था कि उनको कितना शॉर्ट चाहिए, तो ऐसे कंधे के बराबर उनको शॉर्ट चाहिए था। तो देखिए मैं कैसे काट रही हूँ हेयर को। तो उंगली को थोड़ा सा तिरछा करना होगा फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से आपको बाल को लेना है, उंगली को भी तिरछा करना है, एकदम नीचे की तरफ तिरछा करके, और जो सीजर है उसको भी तिरछा करके काटते हुए नीचे की तरफ जाना है फ्रेंड्स। आप अच्छे से देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, मेरा हैंड मूवमेंट देखिए। तिरछा करके सीजर को पकड़ना होगा, सीजर की जो नोक है वो नीचे की तरफ होगा फ्रेंड्स, तिरछा करके। और जो मैं काट रही हूँ ना फ्रेंड्स, उसी से थोड़ा-थोड़ा बाल मैं ले रही हूँ पीछे के बालों को काटने के लिए। सेम प्रोसेस में मैं करूँगी और लास्ट तक आप वीडियो देखिए, लास्ट में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत आया था। तो देखिए ये जो गाइडलाइन है ना फ्रेंड, जो मैंने आ, मतलब फ्रंट के बालों से लिया था, कटिंग कटे हुए बालों को, उसी से मिलाते हुए पीछे के बाल काट रही हूँ। देखिए इस तरह से कैसे बाल गिर रहे हैं देखिए। तो देखिए एक साइड का लगभग मेरा बी शेप हो ही गया है, देखिए अच्छे से दिखाई दे रहा है बी शेप। तो अभी मैं क्या करूँगी फ्रेंड्स, इसको अच्छे से मिलाऊंगी, पहले कोम करूँगी और जितना भी एक्स्ट्रा है अनइवन दिख रहा है ना फ्रेंड्स, उसको बस आपको मिलाते हुए ट्रिम कर देना है। ज़्यादा ज़्यादा नहीं काटना है, बस ट्रिमिंग करना है। देखिए मैं जैसे कर रही हूँ और कितना अच्छे से वी शेप दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, आप देखिए बहुत ही इजी है फ्रेंड्स। बस आप गौर से देखिए मैं कैसे काट मतलब कट कर रही हूँ, बस उसी उसी तरह से आपको काटना है। बहुत ही इजी तरीका दिखाई हूँ फ्रेंड्स।
तो एक साइड का मेरा हो गया है वी शेप और सेम तरीके से मैं दूसरे साइड का भी करूँगी। तो फ्रेंड्स, पहले मैंने जो हेयर कट किया था ना, उसी से मैंने थोड़ा सा बाल ले ली हूँ गाइडलाइन के लिए, ताकि मुझे कटिंग करने में सुविधा हो, आसानी हो। तो सेम तरीके से मैं देखिए उंगली को तिरछा कर रही हूँ और ये देखिए मेरा गाइडलाइन, और तिरछा करके सीज़र की जो नोक है वो नीचे की तरफ होगा और काटते हुए नीचे की तरफ जाऊंगी फ्रेंड्स। देखिए, ये देखिए इस तरह से बाल कैसे गिर रहे हैं और एकदम वी शेप होके ही गिर रहे हैं फ्रेंड्स। देखिए, और सेम तरीके से मैं आगे की थोड़ा बाल ले लूँगी पीछे की हेयर को काटने के लिए इस तरह से, और उंगली को भी तिरछा करूँगी प्लस सीजर को भी तिरछा करूँगी, करते हुए नीचे की तरफ काटते हुए जाऊँगी इस तरह से। देखिए मैंने फ्रंट का जो मतलब कट कट को हेयर को कंधे तक शॉर्ट रखा है और उसी शॉर्ट से मिलाते हुए नीचे की तरफ मैं काटते हुए गई हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको अच्छे से दिखाई देगा। ये देखिए तिरछा तरीके से कटिंग करना है। ये देखिए बहुत ही सिंपल है फ्रेंड्स। ये देखिए एकदम वी शेप आ गया है। अभी फिर से मैं जो थोड़ा बच गया है वो भी कट कर लूँगी। बस जो गाइडलाइन है ना फ्रेंड्स, गाइडलाइन को मिलाते हुए जो भी एक्स्ट्रा है वो तिरछा तरीके से काटते हुए नीचे की तरफ जाना है बस, और कुछ नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स, वी शेप आ गया है। तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे, जो मैंने इस साइड का बाल कट के रखा था उसी को मैं फिर से मिलाऊंगी इसके साथ, बस थोड़ा थोड़ा ट्रिमिंग करूंगी। ये देखिए बस अभी थोड़ा थोड़ा ट्रिम कर दूंगी। ट्रिम करने से और भी फिनिशिंग लुक अच्छा आएगा फ्रेंड्स। ये देखिए सेम तरीके से मैं इस साइड का भी कर लूँगी। ये देखिए बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, और इनका हेयर का जो टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, जो आप देख ही रहे हैं। तो इस तरीके से कर लेंगे। और फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और ये हेयर कट कैसा लगा आप लोगों को ज़रूर कमेंट में बताएं। एकदम प्रॉपर वी शेप आया है फ्रेंड्स, जो आप देख ही सकते हो। तो एकदम इजी तरीके से बताया है। Bye bye friends.